किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़। आप देख रहे हैं D Farming यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम मध्य प्रदेश में लगाई जाने वाली गेहूं की दो ऐसी वैरायटियों के बारे में बात करेंगे जिनसे किसान भाई प्रति एकड़ 28 से 32 कुंटल तक उत्पादन ले सकते हैं। वैसे मध्य प्रदेश में कई वैरायटियां किसान भाई लगाते आए हैं। ये दो वैरायटियां मुझे काफ़ी पसंद आई है, इनका उपज उत्पादन भी ज़्यादा है। इस कारण मैंने सोचा कि वीडियो बनाकर किसान भाइयों तक ज़रूर पहुंचाए कि एमपी में किसान भाई गेहूं की कौन सी वैरायटियां लगा पाए। इस वीडियो को किसान भाई पूरा ज़रूर देखिए, पसंद आने पर वीडियो को लाइक कर दीजिए। यदि आप हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, जिससे आगे भी आपको हमारी हर एक नए वीडियो की जानकारी मिलती रहे। किसान भाइयों, गेहूं की दो ऐसी वैरायटियां मैं आपको बता रहा हूं, खास करके एमपी में मैंने खुद ने भी इनको लगाया हुआ है और अच्छा उत्पादन लिया है। पहली वैरायटी आती है श्रीराम_Super_303, जिसे श्रीराम क्रॉप साइंस द्वारा जारी किया जाता है। यह गेहूं की पुरानी दमदार पॉपुलर वैरायटी है जो प्रति एकड़ 26 से 28 कुंटल या उससे भी ज़्यादा उत्पादन देने की क्षमता रखती है। यह वैरायटी 4 से 5 सिंचाई में भी पककर तैयार हो जाती है। 130 दिन का समय ये लेती है पकने के लिए। इस वैरायटी के पौधे की ऊंचाई 80 से 90 सेंटीमीटर के आसपास होती है। काली दोमट मिट्टी के लिए वैरायटी काफ़ी अच्छी वैरायटी मानी जाती है। मध्य प्रदेश के अलावा भी इस वैरायटी को आप उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, गुजरात, पंजाब, हरियाणा आदि राज्यों में लगा सकते हैं। इस वैरायटी, वैरायटी की अगर आप बुआई कर रहे हैं तो मध्यम नवंबर के मध्य आप इस वैरायटी का चयन कर सकते हैं। यह भी गेहूं की काफ़ी अच्छी वैरायटी है। इसके बाद दूसरी वैरायटी आती है पूसा_तेजस_HI8759। यह वैरायटी प्रति एकड़ 30 से 32 कुंटल उत्पादन देने की क्षमता रखती है। यह वैरायटी भी काली दोमट मिट्टी के लिए उपयुक्त मानी जाती है। यह वैरायटी 125 से 130 दिन में पककर तैयार हो जाती है। इस वैरायटी में चार पाँच सिंचाई की जरूरत होती है। यह वैरायटी मध्यम हाइट वाली वैरायटी है जिसके पौधे की ऊंचाई 80 से 90 सेंटीमीटर के आसपास होती है। यह वैरायटी मुख्य रूप से मध्य प्रदेश के अलावा मध्यम भारत के लिए उपयुक्त मानी जाती है। इस वैरायटी में कीट व रोगों का अटैक कम होता है, खास करके रस्ट रोगों का अटैक इस वैरायटी में काफ़ी कम देखने को मिलता है। अगर आप इस वैरायटी को लगा रहे हैं तो प्रति एकड़ 50 से 55 किलोग्राम बीज की आवश्यकता होती है। किसान भाइयों, पूसा_तेजस_HI8759 वैरायटी मुझे काफ़ी पसंद आई क्योंकि यह एक तो मध्यम हाइट वाली वैरायटी है जिस कारण पौधा नीचे नहीं गिरता है। इसके अलावा इस वैरायटी की जो बालियां हैं वो लंबाई के बजाय चौड़ाई में ज़्यादा होती है, दाना मोटा होता है, वजन दाने में ज़्यादा होता है। आप अगर इस वैरायटी को लगाएंगे तो आपको खुद को पता चल जाएगा कि यह वैरायटी क्यों बेस्ट है। किसान भाइयों, पिछले साल मैंने पूसा_तेजस_8759 को लगाया था और प्रति एकड़ 15 से 30 कुंटल तक, यानी कि एक बीघा में 15 कुंटल और एकड़ में 30 से 31 कुंटल तक उत्पादन हमने लिया था। तो मध्य प्रदेश में अगर आप रहते हैं तो इन दो वैरायटियों का चयन कर सकते हैं। इसके अलावा भी कई गेहूं की वैरायटी हैं आपके यहाँ पर, जो भी वैरायटी उपलब्ध हो उसका आप चयन कर सकते हैं। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।